Hello my dear students, this is Dr. Rajni Goyal. Welcome back to my class. आज की इस क्लास में हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे that is related to kingdom classification. आज की इस क्लास में हम ये टॉपिक इतने ही अच्छे वे से, इतने मज़ेदार ढंग से करने वाले हैं कि आपको ये आ, सारा जो कंसेप्ट है Kingdom Classification से रिलेटेड वो तो क्लियर होगा ही होगा, और साथ में आपको बहुत ज़्यादा इस क्लास को आप इंजॉय करने वाले हो, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग लगेगी आपको ये क्लास। आज की जो इस क्लास में जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे उसमें देखिए क्या होता है कि कई जो स्टूडेंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, सोचते हैं कि ये बहुत डिफ़िकल्ट चैप्टर है और वो इस चैप्टर को छोड़ ही देते हैं, ठीक है। अगर आप लोअर क्लासेस में हो जैसे, ठीक है, तो आप लोअर क्लासेस लोअर क्लासेस में अगर आपने वो टॉपिक जो है जैसे Kingdom Classification है वो छोड़ देते हो तो शायद इतना फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जब आप मेडिकल स्ट्रीम लेते हो और NEET की तैयारी करते हो, हायर रैंक के लिए आप मतलब हायर पोजीशन के लिए आप जाते, जाते हो, डॉक्टर के लिए जाते हो, ठीक है, तो तब ये आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, क्योंकि वहाँ पे इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, ठीक है। और इसमें क्या है देखिए कि आपको कोई डिफ़िकल्टी ना हो, आपको सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएं, तो इसीलिए आज हम आपके सामने Kingdom Classification का चैप्टर डिस्कस करेंगे। हम ये, ये चैप्टर अब क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ने मैसेजेस किए कि मैम Kingdom Classification का चैप्टर डिस्कस कीजिए, इसीलिए आज हम आपके सामने Kingdom Classification का चैप्टर डिस्कस करने जा रहे हैं। तो देखिए अब Kingdom Classification क्या होता है। अब जैसे कि हमें पता है कि हमारे अगर सराउंडिंग की बात करें, ठीक है, तो वहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के आपको ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे। सिंगल सेल के बने हुए हैं, मल्टी सेलुलर बने हुए हैं, मैनी सेल्स के। तो अगर जैसे सिम, एक सिंगल सेल की एग्जांपल लें, ठीक है, अमीबा भी है, पैरामीशियम भी है, यूग्लिना भी है, ठीक है। और अगर हम मैनी सेल्स की बात करें, ठीक है, तो प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, इनफैक्ट Human बींग्स भी, हम लोग भी क्या हैं, मल्टी सेल के बने हुए हैं। तो अगर हम सभी ऑर्गेनिजम्स का, सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को चेक करें तो सभी का डिफरेंट साइज़ है, शेप है, रहने का अलग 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 वे है, ठीक है, उनकी जो हैबिट्स है वो अलग अलग है, खाने का वे अलग अलग है। तो इससे क्या होता है कि अगर हम सपोज़ किसी ऑर्गेनिजम्स को डिस्कस कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, तो उसको डिस्कस करने में, उसको स्टडी करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल आएगी, क्योंकि सभी में वेरिएशंस है, सभी अलग अलग हैं, ठीक है। तो वो उसको कवर अप करने के लिए साइंटिस्ट ने क्या किया था, Kingdom Classification जो है उसको पूरा मतलब एक्सप्लेन किया था इसमें। तो इसके बाद अब देखते हैं कि उन्होंने कैसे इसको एक्सप्लेन किया। उन्होंने क्या किया देखिए, अलग अलग तरह की क्लासेस बना दी, ठीक है। उनकी सिमिलैरिटीज़ देख के, ऑर्गेनिजम्स की सिमिलैरिटी देखी, डिसिमिलैरिटीज़ देखी, मतलब उनमें क्या सेम है, क्या डिफरेंस है, उसी के बेसिस पे उन्होंने क्लासेस बना दी। तो इसके लिए जो टर्म उन्होंने मतलब यूज़ की उसको कहते हैं classification. तो जो वर्ड classification है वो टू वर्ड से मिलके बना हुआ है। फर्स्ट is classy, मतलब क्लास, फिकेशन का मतलब होता है फॉर्मेशन, that means उन्होंने क्लासेस बना दी, ठीक है। किसकी क्लासेस बना दी? लिविंग ऑर्गेनिजम्स की। तो देखिए क्या है कि act of putting organism into groups और you can say classes based on their characteristics, मतलब उनमें क्या सेम है, क्या उनमें डिफरेंस है, उनके बेसिस पे उन्होंने क्या किया, मतलब जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या किया, सभी ऑर्गेनिजम्स को अलग-अलग ग्रुप में डिवाइड कर दिया। क्लियर। उसके बाद देखिए क्यों उन्होंने ऐसा किया था, क्या उन्होंने ऐसा सोचा, क्या उसके फ़ायदे थे, क्यों मतलब ये सारा कंसेप्ट जो है वो साइंटिस्ट ने ऐसे क्यों किया। क्या हुआ देखिए कि जो सभी हम पहले मैंने आपको बताया कि हमारे जो इन्वायरमेंट है, ठीक है, उसमें डिफरेंट टाइप्स के प्लांट्स भी हैं, ऑर्गेनिजम्स हैं, एनिमल्स हैं, सभी को अगर हम अलग-अलग स्टडी करते, ठीक है, तो हमें मुश्किल आती, ठीक है। उसको हमें इतनी मुश्किल ना हो, उन्होंने क्या कर दिया, उनको क्लासेस में डिवाइड कर दिया उनकी सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटीज़ के बेसिस पे। अब उनका मतलब देखिए एक ऑर्गेनिज्म को स्टडी करना मुश्किल है, क्योंकि अगर हम आ, सभी ऑर्गेनिजम्स को स्टडी करें, अब हमारे इन्वायरमेंट में डिफरेंट टाइप्स के मतलब ऑर्गेनिजम्स हैं, उन सभी को स्टडी करना बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर एक क्लास को, एक ग्रुप को स्टडी करेंगे उसको ईजी है। तो उन्होंने क्या किया, इसका फ़ायदा क्या हुआ देखिए, इन्होंने क्या किया, makes the study of living organism simple and easier. तो उससे क्या हुआ, जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है, उनकी स्टडी करना ईजी हो गया और सिंपल हो गया, ठीक है। और इन्हीं के बेसिस पे क्या हुआ, हम ऑर्गेनिजम्स को इजीली आइडेंटिफाई कर सकते थे। आइडेंटिफाई करने का मतलब क्या है कि हम उनको इजीली पहचान सकते थे कि वो कौन सा ऑर्गेनिजम्स है। क्लियर। उसी के बेस पे देखिए क्या हुआ, makes the identification of an organism easier. Then relationship between two organism can be established. इसमें देखिए क्या था, अब जैसे दो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, हम जैसे सपोज मान लीजिए अब हमें पता है कि प्लांट्स जो है वो क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस की हेल्प से फूड बनाते हैं अपना, क्लियर है ना। तो वही उसमें क्या होते हैं, वो ऑक्सीजन गैस यूज़ करते हैं और सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ देते हैं और वही ऑक्सीजन हम लेते हैं, ठीक है। और प्लांट्स जो है वो रेस्पिरेशन भी करते हैं। और ये सारा कुछ हमें कैसे पता चला कि हमारा प्लांट्स के साथ रिलेशन क्या है या प्लांट्स का हमारे साथ क्या है, ठीक है। ये सारा कुछ किससे क्लियर हुआ? Kingdom classification से। तो इन, इसके कारण क्या है, टू ऑर्गेनिजम्स का आपस में रिलेशन जो है वो क्लियर आउट हो गया। Then उसके बाद देखिए कि इसने क्या किया, it provides information about plants and animals living in different geographical area. अब देखिए जो प्लांट्स है डिफरेंट टाइप्स के, एनिमल्स है डिफरेंट टाइप्स के, वो अलग-अलग इन्वायरमेंट में रह रहे हैं, ठीक है। तो उनका जो क्लाइमेटिक कंडीशंस है जिसमें वो रह रहे हैं सभी का अलग-अलग है। तो इससे क्या हुआ, हमें उनकी प्रॉपर इंफॉर्मेशन मिल गई कि वो कैसे इन्वायरमेंट में रह रहे हैं और उनका जो स्ट्रक्चर है, उनकी फॉर्मेशन है वो कैसी है, ठीक है, उसका हमें क्लियर आउट हो गया। Then next is helps in understanding how complex organism have evolved from simpler ones. That means अब देखिए मैंने कहा कि सभी जो ऑर्गेनिज्म है या तो मतलब, अ, यूनिसेलुलर होंगे या मल्टी सेलुलर होंगे। यूनिसेलुलर का मतलब क्या है कि एक सेल के बने होंगे, मल्टी सेलुलर मतलब they are made up of many cells. तो अगर हम Human बींग्स की, सपोज हम Human बींग्स की बात करें तो Human बींग्स जो हैं उनकी फॉर्मेशन भी सबसे पहले एक सेल से हुई जिसको हम जाइगोट कहते हैं। वो अलग बात है कि उसके बाद जो सेल है वो डिवाइड कर गया, मतलब हम मल्टी सेलुलर हो गए, लेकिन स्टार्टिंग तो एक सेल से हुई ना जिसको हम जाइगोट कहते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, जो इसको हम सिंपल ऑर्गेनिज्म कह रहे हैं, ठीक है, और एक साइड पे हम कॉम्प्लेक्स ले रहे हैं। जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म है वो बने किससे है, सिंपल ऑर्गेनिज्म से, क्लियर। तो इससे क्या हुआ, classification से ये सारे पॉइंट्स जो हैं, मतलब जो हमने अभी डिस्कस किया उसके हमें बेनिफिट्स हो गए, ठीक है। इसीलिए साइंटिस्ट ने Kingdom classification जो है उसका पूरा कंसेप्ट दिया था, ठीक है, ताकि हमारे लिए स्टडी करना ऑर्गेनिजम्स को इजी हो जाए। उनके लिए तो देखो इजी था ही था, अब हमारे लिए भी इजी हो गया है, क्योंकि ये सारा जो काम था मतलब आ, ये कोई छोटी बात नहीं होती, रिसर्च करना छोटी बात नहीं है। रिसर्च जो है वो बहुत ज़्यादा, कई बार क्या होता है साइंटिस्ट की पूरी लाइफ निकल जाती है, ठीक है। तो ऐसे ही सेम देखिए अब जो आ, मतलब classification system दिया गया था, एक साइंटिस्ट था उसने मतलब classification system बनाया। classification system का देखिए मतलब क्या है, सिस्टम का मतलब होता है एक फ्रेम आउट देना, मतलब एक फ्रेमवर्क कर, करना, ठीक है। तो सिस्टम का मतलब हो गया एक सेटअप करना, classification मतलब फॉर्मेशन ऑफ क्लासेस, मतलब ग्रुप्स का सिस्टम बनाना। तो इसमें देखिए क्या है classification system में कि उन्होंने एक फ्रेमवर्क बना दिया, किसका? ग्रुप्स का, क्लासेस का। किसके बेस पे? उनकी सिमिलैरिटी और डिफरेंसेस को देख के, ठीक है। देखिए तो ध्यान से देखिए फिर से, सिस्टम मतलब एक नेटवर्क बनाना, मतलब एक फ्रेमवर्क बनाना, ठीक है, एक सेटअप करना। किसका सेटअप किया उन्होंने? डिफरेंट टाइप्स की क्लासेस का, ठीक है। उन्होंने डिफरेंट टाइप्स की क्लासेस बनाई, कैसे बनाई? उनकी सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटीज को देख के, ठीक है। उसी के बेसिस पे देखिए Taxonomy आई। Taxonomy अब क्या है कि उन्होंने इसमें डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो हैं, डिफरेंट टाइप्स के लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, उनको उनकी नेमिंग कर दी, मतलब उनके ग्रुप्स बना दिए, उसको हम कहते हैं Taxonomy. तो Taxonomy क्या है? Branch of biology deals with grouping और टेक्सॉन, ग्रुपिंग और नेमिंग ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो उसी के जो फादर थे, ठीक है, तो Father of Taxonomy ये इंपॉर्टेंट है। Father of Taxonomy कौन था? Carl Von Linnaeus, ठीक है, Carl Von Linnaeus था Father of Taxonomy. उन्होंने क्या किया, एक सिंपल classification दे दी, मतलब सिंपल वे से उन्होंने मतलब देखा कि उन आ, सभी ऑर्गेनिजम्स का उन्होंने क्या किया, फॉर्म देखी, मतलब उनका स्ट्रक्चर देखा, उनकी शेप देखी, मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर देखे, मतलब कहने का, ठीक है। तो उसी के बेसिस पे उन्होंने क्या कहा कि जो आ, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो टू कैटेगरीज में उन्होंने टू ग्रुप्स में डिवाइड कर दिए। कौन कौन से? Plants and animals. Clear? अब इसके बाद हम जो डिस्कस करेंगे that is modern classification. Clear? तो यहाँ पे हम classification के रैंक्स डिस्कस करेंगे। तो रैंक्स मतलब उनकी पोजीशन डिस्कस करेंगे। इसके लिए हम आपको सबसे इजी वे बताएंगे। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ एक लाइन याद करनी है और उसको, उससे आपको पूरा उसका सिस्टमेटिक जो है, पूरा पैटर्न जो है वो आपको पूरा लर्न हो जाएगा, ठीक है। तो कौन सी लाइन आपने याद रखनी है? Dumb King Philip came over from Great Spain. Clear? एक बार फिर से रिपीट करती हूँ, dumb King Philip came over from Great Spain. Clear? तो अब देखिए इसको कैसे मैं, आ, हम पोजीशंस जो है कैसे classification को सिस्टमेटिकली लर्न कर सकते हैं। तो देखिए रैंक्स कैसे आएंगे, डी से, डंप के जो डी से है उससे आएगा डोमेन, क्लियर। के से बनेगा Kingdom, फिलिप के पी से आएगा Phylum, केम के सी से आएगा Class, ओवर के ओ से आएगा Order, फ्रॉम के एफ से Family, ग्रेट के जी से आएगा Genus एंड स्पेन के एस से Species. Clear? That means domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. इसको आपको ऐसे ही सिस्टमेटिकली वे से लर्न करना है। क्लियर? अब देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया Phylum, जो Phylum है, ठीक है, that we are using for animals. जो Phylum है वो सिर्फ हम एनिमल्स के केस में यूज़ करते हैं। तो प्लांट्स के केस में हम क्या यूज़ करते हैं? डिवीजन। बाकी जो है वो सेम रहेगा। तो क्या आएगा? Domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Clear? तो Phylum जो है only in case of animals और प्लांट्स के केस में हम डिवीजन वर्ड यूज करेंगे। और इसके लिए सिर्फ आपने एक ही लाइन याद करनी है, dumb King Philip came over from Great Spain. Clear? तो अब देखिए सबसे हाईएस्ट लेवल जो है, ठीक है, classification का सबसे, वैसे तो डोमेन है मतलब सिस्टमेटिकली बता रहे हैं, तो Kingdom क्या है? सबसे हाईएस्ट रैंक है, the highest rank of all living beings. That means matter नहीं करता यहाँ पे कि वो प्लांट्स है या एनिमल्स है, सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स का सबसे हाईएस्ट रैंक क्या है? Kingdom. बट अगर हम Phylum के केस के बारे में बात करें तो Phylum क्या है? Highest rank for animals and plants के केस में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रैंक क्या है? डिवीजन। क्लियर? उसके बाद that means जो Species है, तो Species क्या होगी? लोएस्ट। Species है the lowest rank of biological classification, और we can say that it is the basic unit of the classification. Clear? तो Species क्या होती हैं? Species है जिसमें अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स आएंगे, ठीक है, a group of organism and they can reproduce, मतलब जो रिप्रोडक्शन करेंगे और रिप्रोडक्शन करके वो क्या करेंगे? फर्टाइल यंग वंस बनाएंगे, फर्टाइल यंग वंस।
तो यहाँ पे देखिए जो रिप्रोडक्शन है, वर्ड जो है वो टू वर्ड से मिलके बना है, री एंड प्रोडक्शन। तो री का मतलब क्या है? री का मतलब होता है अगेन, प्रोडक्शन का मतलब प्रोड्यूस करना, किसी चीज़ को दोबारा से बनाना। तो यहाँ पे क्या दोबारा बन रहा है? फर्टाइल यंग वंस, मतलब अपने जैसे बच्चे देना, ठीक है। तो Species क्या होती है? Species देखिए सबसे छोटा रैंक है बायोलॉजिकल classification का और बेसिक है, ठीक है, इसके बिना कुछ भी पॉसिबल नहीं है। और Species में क्या है? अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है जो रिप्रोडक्शन कर सकते हैं और रिप्रोडक्शन से वो क्या करेंगे? फर्टाइल यंग वंस बनाएंगे। और इसके लिए देखिए अब हम क्या कर सकते हैं कि हम आ, आपको एक एग्जाम्पल से बता सकते हैं, ठीक है। इसको हम एक एग्जाम्पल से बताएंगे ताकि ये आपको पूरा क्लियर हो जाए। जैसे कि हम सबसे पहले एग्जाम्पल ले रहे हैं हाउस कैट की, ठीक है, हाउस कैट की। जो हाउस कैट है उसका जो साइंटिफिक नेम है, साइंटिफिक नेम इससे जो रिलेटेड है, मतलब नॉमेनक्लेचर कहते हैं, बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन आप यहाँ तक, अब यहाँ सिर्फ आप इतना समझ लीजिए कि जैसे हाउस कैट है उसका साइंटिफिक नेम फेलिस डोमेस्टिकस है, क्लियर, फेलिस डोमेस्टिकस। अब देखिए फेलिस जो है, ठीक है, वो इंडिकेट करता है Genus, और डोमेस्टिकस जो है वो इंडिकेट करता है नेम ऑफ Species, ठीक है। तो जो हाउस कैट है, अब देखिए हाउस कैट जो है वो कहीं की भी हो, मतलब वो उसको हम एक Species में काउंट करते हैं, ठीक है। वैसे तो उनमें भी डिफरेंसेस हैं, उनके कलर में डिफरेंस होगा, उनके मतलब जो उनका हाइट है, ठीक है, हाइट है या और भी उनके मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स जो हैं वो डिफरेंट हैं। Even then they can interbreed, ठीक है, अपने जैसे फर्टाइल यंग वंस प्रोड्यूस करेंगे, that means reproduction कर सकते हैं। और अगर हम Human बींग्स की बात करें, ठीक है, Human बींग्स की बात करें तो Human बींग्स का साइंटिफिक नेम क्या है? होमोसेपियंस, होमोसेपियंस, ठीक है, होमोसेपियन उनका साइंटिफिक नेम है। सेम ये Genus को रिप्रेजेंट करता है और ये Species का, ठीक है, Species को रिप्रेजेंट करता है। अब अगर हम Human बींग्स की बात करें तो Human बींग्स भी क्या है, डिफरेंट होंगे। अगर सपोज नॉर्थ इंडिया की बात करें तो नॉर्थ इंडिया में जो आ, मतलब Human बींग्स है उनका लाइफस्टाइल लगा लीजिए, उनका कलर, उनका खाने का वे, उनका रहने का लाइफस्टाइल जो है वो बिल्कुल डिफरेंट होगा साउथ इंडियन से। बट उनको हम जो सारे Human बींग्स हैं उनको हम एक ही Species में काउंट करते हैं, ठीक है। क्यों काउंट करते हैं? क्योंकि they can interbreed, मतलब वो रिप्रोडक्शन कर सकते हैं और अपने जैसे यंग वंस प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो इनको हम काउंट करते हैं होमोसेपियंस में। इसके बिना मतलब ऐसे भी कुछ Species हैं जो क्या करती हैं, आपस में इंटरब्रीड कर लेती हैं, ठीक है, लेकिन उनसे क्या होगा कि जो यंग वंस प्रोड्यूस हो रहे हैं, ठीक है, वो फर्टाइल नहीं होंगे, स्ट्राइल होंगे। मतलब कहने का क्या है, वो आगे यंग वंस अपने यंग वंस नहीं प्रोड्यूस करते कर सकते। तो यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि फर्टाइल, ठीक है, फर्टाइल मतलब अपने जैसे यंग वंस प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब जैसे अगर हम कहें कि नॉर्थ इंडिया में है Human बींग्स, उसकी जो सपोज नॉर्थ इंडिया का मेल है और साउथ इंडिया इंडियन जो है वो फीमेल है, उनकी मैरिज हो गई तो वो अपने जैसे यंग वंस प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन कई Species ऐसी हैं जैसे horse का जो donkey है उनके साथ क्या है इंटरब्रीडिंग हो जाए तो यंग वंस तो प्रोड्यूस होगा बट वो स्ट्राइल होगा, मतलब कहने का क्या है, वो अपने जैसे यंग वंस नहीं प्रोड्यूस कर सकता। क्लियर? तो ऐसे ही कुछ हम एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको पूरा जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। अब तक हमने कहा था कि टू Species हैं, ठीक है, अगर तो वो सेम Species है, ठीक है, तो उन सेम Species है, उनके ऑर्गेनिज्म है, आपस में रिप्रोडक्शन करेंगे तो they will produce fertile young ones. Clear? लेकिन मैंने आपको कहा कि अगर by chance two different species आपस में इंटरब्रीड कर लेती हैं और वो अपना यंग वन प्रोड्यूस करती हैं तो वो यंग वन फर्टाइल नहीं होगा, वो यंग वन क्या होगा, स्ट्राइल होगा। स्ट्राइल कहने का मतलब क्या है कि वो आगे रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता, that means वो अपने जैसे यंग वन प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। क्लियर? तो उसी के कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। देखिए अगर horse के केस में देखिए, अगर horse फीमेल donkey के साथ, donkey मेल होगा अगर वो आपस में इंटरब्रीड करते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए जो horse है, ठीक है, वो अलग Species है और जो donkey है वो क्या है, अलग Species है। क्लियर? अगर टू डिफरेंट Species आपस में इंटरब्रीड कर रही हैं तो वो क्या करेंगी, स्ट्राइल यंग वन बनाएंगी, तो मतलब क्या बनाएंगी, mule. क्लियर? और अगर देखिए horse मेल आपस में, मतलब horse मेल जो है वो फीमेल donkey के साथ इंटरब्रीड करता है, तो फीमेल donkey को हम क्या कहते हैं, जेनी, ठीक है। अगर उसके साथ इंटरब्रीड करता है तो hinny जो मतलब यंग वन बनेगा वो क्या होगा, स्ट्राइल होगा, और जिसको हम क्या कहते हैं, hinny कहते हैं। क्लियर? अब हिंदी में इन दोनों को कहते हैं खच्चर, शायद आपने सुना ही होगा वर्ड, इनको खच्चर कहते हैं।
ठीक है, तो मतलब जो खच्चर है वो कहाँ से बनी है? अगर horse donkey के साथ इंटरब्रीड करता है, horse अगर donkey के साथ इंटरब्रीड करेगा तो स्ट्राइल यंग वन बनेगा, जिसको हम mule और hinny कहते हैं, that means खच्चर कहते हैं। क्लियर। उसके बाद देखिए जेब्रा, ठीक है, अगर donkey के साथ इंटरब्रीड कर रहा है तो क्या बनेगा? zenkey. इसको लर्न करने के लिए देखिए आप इजी वे कर सकते हैं, आप जेब्रा का जी ई ले ली, जेड ई ले लीजिए और donkey का की ले लीजिए, एन की के ई वाई, ठीक है, तो क्या बना? zenkey. क्लियर। सेम tigon, ठीक है, ये सारे क्या हैं? Sterile, sorry sterile young ones, fertile नहीं है, स्ट्राइल है, ठीक है। तो tigon, tigon कैसे आया? tigon कैसे आया? जब टाइगर एंड लायन आपस में इंटरब्रीड करते हैं। देखिए ये दोनों टू डिफरेंट Species हैं। क्लियर। तो टाइगर का देखिए टी आई ले लीजिए, sorry T I G, T I G ले लीजिए, ठीक है, ऑन का यहाँ से लाइन का ऑन ले लीजिए, तो क्या वर्ड बना? tigon. क्लियर। सेम जो है geep, geep जो है वो कैसे आया? गॉड का जी, शीप का ईप, geep बन गया। Potato and tomato two different species हैं, आपस में इंटरब्रीड करेंगी तो क्या बनाएँगी? pomato. क्लियर। क्या बनेगा? pomato. कैसे बनेगा? पी ओ पोटैटो का, और यहाँ से ले लीजिए मैटो, ठीक है, मैटो वर्ड, तो क्या बना? pomato. और रिमेंबर वन थिंग, मैंने आपको यहाँ पे क्या कहा कि स्ट्राइल है, तो स्ट्राइल मतलब ये प्लांट्स का केस है, बाकी सारे एनिमल्स के केस हैं, ये सिर्फ प्लांट्स का बताया और यहाँ पे ये सारे हमने एनिमल्स का डिस्कस किया, ठीक है। तो प्लांट्स में देखिए स्ट्राइल कैसे होगा, यहाँ पे सीड नहीं बनेंगे, ठीक है, pomato के केस में सीड नहीं बनेगा, ठीक है, जिसको हम स्ट्राइल लेते हैं। क्लियर। इसको आप किसकी एग्जांपल्स लेके करना है? टू डिफरेंट Species अगर इंटरब्रीड कर रही हैं, two different species, clear, interbreed कर रही हैं तो क्या आएगा? Sterile young ones. Clear. इसके बाद जो मैंने आपको बताया कि हम kingdom class order, kingdom phylum class order family genus, इसके बारे में पूरा मतलब थोड़ा सा डिटेल में विद एग्जांपल जो है वो डिस्कस करेंगे। अब हमने Species तो डिस्कस कर ली, ठीक है, कि कैसे जो Species है मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो एक ही Species को बिलोंग कर रहे हैं और they can show reproduction, they can perform reproduction, मतलब वो अपने जैसे यंग वन बनाएँगे। क्लियर? तो उसी के साथ साथ हमने ये भी डिस्कस कर लिया कि वो फर्टाइल यंग वन भी बनाते हैं और स्ट्राइल यंग वन भी बनाते हैं। That means वो, अ, इंटरब्रीडिंग के टाइम अगर फर्टाइल बनाते हैं तो वो अपने जैसे यंग वन प्रोड्यूस करेंगे, अगर वो स्ट्राइल बनाते हैं तो वो आगे रिप्रोडक्शन नहीं कर पाएँगे। क्लियर? अब देखिए Species जो है वो बेसिक यूनिट था classification का, उसका जो नेक्स्ट लेवल है, ठीक है, क्योंकि ये हाईएस्ट है, ये लोएस्ट है, लोएस्ट रैंक ऑफ classification, तो Species से जो नेक्स्ट हायर लेवल आएगा वो क्या आएगा, Genus का। तो a group of similar species जो है वो मिलके क्या बनाएँगे, Genus बनाएँगे। ठीक है, तो Genus का देखिए डिस्कस कर रहे हैं, जैसे हम यहाँ पे एग्जांपल ले रहे हैं क्रो की। ठीक है, जो क्रो होता है, अगर हम हिली एरिया का क्रो लें जिसको हम जंगल क्रो कहते हैं, ठीक है, हाउस क्रो होता है जो हमारे प्लेन एरिया पे रह रहा है, वो दोनों क्रो जो है वो एक दूसरे से डिफरेंट हैं। ठीक है, वो उसको हम क्या करते हैं, टू डिफरेंट Species में काउंट करेंगे। क्यों? क्योंकि उनके जो कलर है, ठीक है, या उनकी बीक है, उनमें क्या है, मतलब डिफरेंस है। ठीक है, जो जंगल का क्रो है मतलब हिल का क्रो है और प्लेन एरिया में रहने वाला क्रो है, उसको हम टू डिफरेंट Species लेते हैं। That means they are not able to perform interbreeding, वो इंटरब्रीडिंग नहीं कर सकते, मतलब फर्टाइल यंग वन नहीं बना पाएँगे। क्लियर? तो इसमें देखिए वो दोनों डिफरेंट Species हैं, लेकिन उनका जो Genus है, ठीक है, वो क्या है, कॉर्वस। दोनों का Genus जो है वो सेम रहेगा, that is Corvus. Clear? उसके बाद नेक्स्ट जो है Genus के से ऊपर हायर लेवल किसका आता है, Family का। तो जो Family है मतलब वो किससे बनी है, a group of genera makes a family. तो Family में डिस्कस करेंगे हम, जैसे कि हम एग्जांपल ले रहे हैं लायन की या टाइगर, या जैसे कि आप डोमेस्टिक कैट ले लीजिए, ठीक है, इसके एग्जांपल ले रहे हैं। तो लायन का जो साइंटिफिक नेम है that is Panthera leo, ठीक है, टाइगर का है पैंथेरा टिग्रिस, और जो डोमेस्टिक कैट है उसका क्या है साइंटिफिक नेम, मतलब उसमें हम जो Genus ले रहे हैं that is Felis. ठीक है, जैसे यहाँ पे मैंने आपको बताया कि जो पैंथेरा है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, Genus को, ये Genus को रिप्रेजेंट करेगा क्योंकि ये तो Species है। ठीक है, पैंथेरा यहाँ पे भी क्या है, Genus है, टिग्रिस जो है वो क्या है, Species है। तो यहाँ पे देखिए लायन और टाइगर की जो Species है वो तो डिफरेंट हो गई, लेकिन जो Genus है वो क्या है, सेम है, जैसे हमने क्रो में किया था, ठीक है। तो मतलब Genus के एग्जाम्पल क्रो ली थी, उसमें भी सेम हमने यही कहा था कि जो कॉर्वस है वो Genus क्या है, सेम है, और दोनों का मतलब jungle crow as well as house crow. और अगर हम लायन और टाइगर के केस में डिस्कस करें तो लायन और टाइगर दोनों का Genus सेम है, लेकिन Species जो है वो डिफरेंट रहेगी। लेकिन अगर हम इसका कंपैरिजन करें डोमेस्टिक कैट के साथ, तो डोमेस्टिक कैट का जो Genus है वो डिफरेंट है, फेलिस है इसका, इसका पेंथरा है, लेकिन जो तीनों की Family है वो कॉमन Family है, that is called Felidae. Clear? तो Genus इन तीनों की मतलब दोनों, इन दोनों का तो देखिए Genus जो है वो सेम है, ठीक है। डोमेस्टिक कैट से उसका जो Genus है वो डिफरेंट हो गया, लेकिन Family जो है वो सेम रहेगी तीनों की, that is Felidae. उसके बाद हम डिस्कस करेंगे Family का next higher level, that is order. तो हम क्या कहेंगे, a group of family they will form a, they will form an order, ठीक है। A group of family makes an order. Clear? तो Order में देखिए क्या है, हम एग्जाम्पल ले रहे हैं कैट Family की। तो कैट Family कौन सी होगी, जैसे कैट खुद हो गई, लायन, टाइगर, ये किसके, किसके अंदर आते हैं, कैट Family के अंडर, ठीक है, जिसको हमने पहले यहाँ पे डिस्कस करिए किया है फेलिडे, क्योंकि यहाँ पे बताया लायन, टाइगर, डोमेस्टिक कैट तीनों की एक ही Family है फेलिडे, तो वही हमने रिपीट की है, तो उनकी Family है फेलिडे, ठीक है। अगर हम बात करें डॉग Family की, मतलब जो डॉग है, फॉक्स है, जैकाल है, वो किसकी Family में आता है, कैनिडे, ठीक है, उसकी Family कौन सी है, कैनिडे। अब देखिए यहाँ पे क्या है, दोनों की Family डिफरेंट है, ठीक है। यहाँ पे कैट Family जो है, मतलब कैट है उसकी Family है फेलिडे, डॉग की Family है कैनिडे, ठीक है। लेकिन दोनों का जो Order है वो क्या है, कार्निवोरा, ठीक है। कार्निवोरा जो Order है वो दोनों में सेम रहेगा, कैट Family में as well as dog family में। Order के बाद जो उससे ऊपर का रैंक आता है वो किसका आता है, क्लास का, ठीक है। तो क्लास में हम डिस्कस करेंगे, जैसे हमने यहाँ पे ऑर्गेनिज्म जो है आपको बताए हैं, dog, cat, whale, monkey, humans, जो ये सारे ऑर्गेनिजम्स हैं, सारे एनिमल्स हैं, क्योंकि ह्यूमंस को भी कहीं ना कहीं एनिमल्स में ही काउंट किया जाता है, ठीक है। तो ये सारे जो एनिमल्स हैं उनकी एक कॉमन क्लास है, that is Mammalia, वो मैमल्स हैं। क्यों मैमल्स हैं? क्योंकि उनके बॉडी पे, उनकी स्किन पे हेयर्स होते हैं, उनकी स्किन जो है वो क्या है, हेयरी है।
एंड उनमें क्या है, मैमरी ग्लैंड प्रेजेंट है। तो मैमरी ग्लैंड से वो क्या करते हैं, अपने यंग वंस को नरिश करते हैं मैमरी ग्लैंड से, ठीक है। उनको मिल्क देते हैं with the help of mammary glands, मतलब वो उनको, अ, जितने भी ये ऑर्गेनिज्म मैंने आपको बताया जो क्लास मैमेलिया में आते हैं, वो अपने बच्चों को मैमरी ग्लैंड की हेल्प से नरिश करेंगे। क्लियर? नरिश करना मतलब उनका पालन पोषण करना, मतलब उनको फीड देना। क्लियर? Then उसके बाद देखिए क्लास के ऊपर, उसके ऊपर वाला रैंक, ठीक है, वो किसका होता है, Phylum का। मैंने आपको पहले भी बताया जो Phylum है वो हम किस में यूज करते हैं, एनिमल्स में, ठीक है। प्लांट्स के केस में हम डिवीजन यूज करते हैं। तो कहने का मतलब क्या है, जो Phylum है वो क्या है, मतलब हाईएस्ट रैंक है किसका, एनिमल्स एंड प्लांट्स, प्लांट्स का, ठीक है, highest rank of biological classification. तो देखिए जो, अ, मतलब अ ग्रुप ऑफ क्लास है, they will make a Phylum, ठीक है। तो Phylum में जो एग्जाम्पल्स हम करेंगे, देखिए यहाँ पे मैमल्स हैं, मतलब क्लास मैमल की बात कर रहे हैं, Mammalia, birds, reptiles, frogs, fishes, ठीक है। इन सभी की अगर हम Phylum की बात करें, क्योंकि ये सारी डिफरेंट क्लासेस हैं, लेकिन अगर हम उसके Phylum की बात करें तो उन सभी का एक कॉमन Phylum रहेगा, that is Chordata, ठीक है। कॉर्डेटा, कॉर्डेटा इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि इनमें क्या होता है, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, जिसको हम कह सकते हैं सिंपल लैंग्वेज में कि उनमें बैकबोन प्रेजेंट है, इसको इसीलिए हम इनको क्या कहते हैं, कॉर्डेटा। क्लियर? बट ये जो mammals, reptiles, birds, frog, fishes, ये क्या है, सारी डिफरेंट क्लासेस हैं। और सबसे टॉप में जो है Kingdom, वो मैंने हम आ, आपको पहले ही बता दिया कि ये क्या है, highest rank of biological classification, ठीक है। और Species क्या है, the lowest category of biological classification, as well as we can say that जो Species है वो क्या है, बेसिक यूनिट ऑफ classification. इसी के साथ साथ हमने जो आपको, अ, जो बायोलॉजिकल classification का है वो पूरा आपको डिटेल में हमने विद एग्जांपल्स आपको सारा एक्सप्लेन किया है। I hope आपको ये पूरा कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा और आपको ये हमारी वीडियो जो है वो अच्छी लगी हुआ होगी और इसमें आपको इसके, अ, जो सारे डाउट्स हैं आपके माइंड में वो सारे क्लियर भी हो गए होंगे। स्टिल अगर आपको कोई डाउट है और अगर आपको हमसे कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके हमें इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं। अगर आपको हमारी video अच्छी लगी तो लाइक बटन प्रेस करना ना भूलिए। हमारे जो videos है उसको मैक्सिमम शेयर भी कीजिए ताकि इसका जो बेनिफिट है वो आपके फ्रेंड्स तक, फ्रेंड्स को भी हो जाए। और हमारे, अगर आप हमारी video फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए ताकि आपको इन फ्यूचर उसकी जो नोटिफिकेशन है वो भी आपको मिले, आपको और ज़्यादा अच्छी अच्छी videos आपको मिलें और आपके सारे doubts time to time clear होते जाएं। तो इसी के, उसके लिए आप हमारे चैनल को भी विज़िट कीजिए, आपको उस पर बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी videos अपलोड की हुई मिलेंगी। Thank you very much.